नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का The Study Line में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं पीएच मान से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं उन सभी को Trick से याद करने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप शुरू से अंत तक देखिए, आपको Trick के द्वारा मैं सभी क्वेश्चंस याद करवा दूंगा, ठीक है। तो इस वीडियो को आप शुरू से अंत तक देखिए। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग देखेंगे पीएच वैल्यू का, यानी कि पीएच का फुल फॉर्म पहले हम लोग जान लेते हैं। तो पीएच का होता है फ्रेंड्स पावर, एच का होता है हाइड्रोजन, ठीक है। पी से पावर, एच का हाइड्रोजन, यानी कि पावर ऑफ हाइड्रोजन। तो इस तरह से पीएच का मान हो, पीएच का जो फुल फॉर्म हो गया तो पावर ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है, यानी कि हाइड्रोजन की शक्ति। अब पीएच वैल्यू की खोज कब हुई थी? तो 1909 में, ठीक है, 1909 में खोज हुई थी। और किसने की थी? तो सोरेनसन ने की थी, ठीक है, सोरेनसन ने इसे खोज किया था, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग जो है थोड़ा सा जान लेते हैं कि पीएच वैल्यू में कौन कौन सा होता है। एक अम्लीय होता है फ्रेंड्स, एक होता है क्षारीय, एक होता है उदासीन, ठीक है। अब देखिए, जो भी वैल्यू सात से नीचे होगा फ्रेंड्स, जो भी वैल्यू सात से नीचे होगा वो अम्लीय कहलाएगा, ठीक है। और जो भी वैल्यू सात से ऊपर होगा वो क्षारीय कहलाएगा, ठीक है। और जो वैल्यू सात रहेगा फ्रेंड्स, सात, वो उदासीन कहलाएगा, ठीक है। यानी कि सात से ऊपर अम्लीय, सात से नीचे क्षारीय, सात के इक्वल जो सात के बराबर होगा वो उदासीन कहलाएगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग जो है इससे इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है उनको देख ले देख लेते हैं और क्वेश्चंस को Trick से याद भी कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन है, जल का pH मान क्या क्या होता है, यानी कि कितना होता है। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए सात होगा, ठीक है। जल का pH मान कितना होता है? सात होता है, ठीक है। अब देखिए हम लोग इसे कैसे रिलेट कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हम लोग जो है कभी भी एक दिन भी हम लोग जो है जल से जल के बिना नहीं रह सकते हैं। जल जो है हम लोगों को सप्ताह में सातों दिन चाहिए होता है। तो इस तरह से हम लोग याद रख सकते हैं जल का pH मान सात होता है, ठीक है, क्योंकि जल जो है हम लोगों को सप्ताह के, के सातों दिन चाहिए होता है, ठीक है। और जल का जल तब कैसा हो गया फ्रेंड्स? उदासीन हो गया, ठीक है, क्योंकि इसका मान सात है तो जल जो है उदासीन हो गया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला है नमक का pH मान क्या होता है। तो नमक का pH मान कितना होता है फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी सात, ठीक है। जिस प्रकार हम लोगों को हम लोगों को फ्रेंड्स सातों दिन जल चाहिए होता है जल, उसी तरह हम लोगों को सातों दिन नमक भी चाहिए होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरह भी हम लोग भी याद रख सकते हैं कि नमक के बिना हम लोग एक दिन भी नहीं रह सकते हैं, इसलिए नमक जो है सातों दिन चाहिए होता है, इसलिए इसका pH मान भी सात हो गया, ठीक है। चलिए जल और नमक दोनों जो है सातों दिन चाहिए होता है, इसलिए सात इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला देख लेते हैं फ्रेंड्स। अगला है रक्त का pH मान कितना होता है। तो इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सेवन पॉइंट फोर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसे हम लोग Trick से याद करते हैं, कैसे याद करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, कोई भी व्यक्ति अगर आप आप ही को कहेगा कि कोई व्यक्ति कि चलिए आप जो है मुझे सप्ताह के सातों दिन ही दिन आप ब्लड डोनेट कीजिए, तो आप कहोगे नहीं मैं सप्ताह में सातों दिन ब्लड डोनेट नहीं कर सकता, क्योंकि अगर मैं सप्ताह के सातों दिन अगर ब्लड डोनेट करूंगा तो मैं तो पूरा अपना खून ही दे दूंगा, तो मेरे पास तो खून रहेगा नहीं, तो इस तरह तो मेरी डेथ भी हो सकती है। इसलिए मैं सप्ताह में सात दिन तो नहीं दूंगा, लेकिन कम से कम चार दिन जरूर दे सकता हूँ, ठीक है। सप्ताह में सात दिन तो नहीं दूंगा, लेकिन चार दिन जरूर दे सकता हूँ। तो सप्ताह में जो है चार दिन वो खून दिया, ठीक है। तो इस तरह से सेवन पॉइंट फोर हो गया, ठीक है। सप्ताह में उन्होंने चार दिन खून डोनेट किया, तो इस तरह से खून का जो पीएच मान कितना हो जाएगा सेवन पॉइंट फोर, ठीक है। इसे आसानी से याद रख सकते हैं फ्रेंड, ठीक है। चलिए अगला है फ्रेंड्स, आंसू का पीएच मान कितना होता है? तो फ्रेंड्स आंसू का पीएच मान भी उतना ही होता है जितना खून का पीएच मान होता है। इसका right answer option number B seven point four होता है, ठीक है। अब इसे समझने वाली बात है सर, इसमें समझने वाली बात है कि जो भी बंदा खून डोनेट करेगा सात दिन में चार दिन, तो उसे चार दिन तो पेन होगा ही, दर्द होगा ही, क्योंकि उसमें तो इंजेक्शन लगेगा शरीर में। तो इससे क्या होगा कि वो बंदा जो सात दिन में चार दिन रोएगा, ठीक है, क्योंकि दर्द होगा तो वो रोएगा, तो इस तरह से उसके आंख में जो आंसू आएगा। तो इस तरह से याद रख सकते हैं वो सात दिन में चार दिन खून डोनेट करेगा, जिसके कारण सात दिन में चार दिन उसे रोना भी आएगा, ठीक है। इस तरह आंसू का पीएच मान सेवन पॉइंट फोर, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन भी देख लेते हैं फ्रेंड्स। अगला है नींबू का पीएच मान कितना होता है, ठीक है, नींबू का पीएच मान कितना होता है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू पॉइंट टू। चलिए फ्रेंड इसे भी याद कर लेते हैं। इसे याद करने के लिए सब सबसे पहले हम लोगों को समझना होगा कि जब हम लोग सब्जी खरीदने जाते हैं फ्रेंड्स, तो वहाँ पे क्या होता है कि सारा सब्जी तो खरीद लेते हैं, लास्ट में बचे पाँच रुपये को हम, हम लोग क्या करते हैं, जब हम लोग के पैकेट में जो है पॉकेट में पाँच रुपया बचता है तो हम लोग क्या सोचते हैं, चलो यार नींबू खरीद लेते हैं पाँच का। तो आप देखते होंगे कि नींबू जो है पाँच का आपको दो ही मिलेगा, ठीक, आपको जो है पाँच का नींबू कितना देता है, दो ही देता है पाँच रुपये का, तो टू पॉइंट टू, दो दो ही देगा, ठीक है, दो ही देगा, तो टू पॉइंट टू इसे याद रख सकते हैं। और ये भी याद रख सकते हैं फ्रेंड्स, नींबू तो बहुत ही खट्टा होता है, यानी कि सात से बहुत ही कम होगा, तो सात से बहुत कम, ये तो करीब में है, सात के सात से बाहर ही है ऊपर, ये तो होगा नहीं, ये सात के करीब है, ये भी होगा नहीं, और सबसे कम इसमें टू पॉइंट टू हो जाएगा, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स अगला देख लेते हैं। अगला फ्रेंड्स दूध का पीएच मान कितना होता है, तो इसका right answer option number A six point four, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स सिक्स पॉइंट फोर को हम लोग कैसे याद करें, दूध जो है अब काफ़ी महंगा हो चुका है, ठीक है, तो इसलिए जो है दूध हम लोग को चौंसठ रुपया पर लीटर मिलता है, ठीक है, चौंसठ रुपया पर लीटर, इस तरह से हम लोग याद रख सकते हैं सिक्स पॉइंट फोर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, सिरके का पीएच मान कितना होता है, तो सिरके का पीएच मान टू पॉइंट फोर होता है, ठीक है। अब ये टू पॉइंट फोर को याद कैसे करेंगे फ्रेंड्स, नींबू का आता है टू पॉइंट टू, इससे जो है जीरो पॉइंट टू अधिक होता है सिरके का, तो टू पॉइंट फोर इसे याद रख सकते हैं। सिरका नींबू एक ही टाइप से आता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला है शराब का पीएच मान कितना होता है, शराब का पीएच मान कितना होता है, तो इसका right answer option number D हो जाएगा टू पॉइंट एट, ठीक है, टू पॉइंट एट जो है शराब का पीएच मान होता है। अब इसे कैसे याद रखेंगे, शराब यानी कि शराबी, कोई भी शराबी शराब पीने आता है तो सबसे पहले दो दोस्त बनता है, वो दोनों अपना प्लान बनाता है, फिर वो घर से निकलता है, ठीक है। तो दो बंदा जो है दोस्त बना और वो प्लान बना करके घर से निकला। जब वो घर से निकलता है फ्रेंड्स, तो रास्ते में जो और सब दोस्त मिलता है उसको पता चल जाता है ये दोनों बंदा जो है जा रहा है शराब पीने, तो और सभी बंदा जुड़ जाता है। इस तरह से दो के जगह जो है आठ हो जाता है, ठीक है, बढ़ करके आठ हो जाता है, तो टू पॉइंट एट जो है इसे याद रख सकते हैं, ठीक है।
चलिए अगला है फ्रेंड्स, मानव लार का पीएच मान कितना होता है? ये बिल्कुल ईजी है फ्रेंड्स, मानव लार का पीएच मान कितना होता है, ठीक है, मुंह में जो लार बनता है फ्रेंड्स उसी के बारे में बोला जा रहा है। तो इसका सीधा राइट आंसर होगा 6.5, ठीक है। यहाँ पे रेंज दिया गया है फ्रेंड्स 6.5 टू 7.5, तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स 6.5 एक्चुअल में, ठीक है। इसे आसानी से याद रख सकते हैं, इसमें कोई भी ट्रिक लगाने की ज़रूरत नहीं है। चलिए अगला है फ्रेंड्स, समुद्र का पीएच, जल का पीएच मान कितना होता है? आप सबसे पहले आपके माइंड में आना चाहिए फ्रेंड्स, समुद्र का जल जब काफ़ी क्षार क्षारीय होता है, काफ़ी जो है खड़ा होता है, नमकीन होता है, ठीक है, वो वो ज़रूर सात से ऊपर ही होगा, ठीक है। तो आप इस तरह से ऑप्शन भी छांट सकते हो, ये सिक्स पॉइंट फोर तो होगा नहीं क्योंकि सेवन से नीचे है, ये भी तो होगा नहीं, अब इन दोनों में से होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, समुद्र का जल तो काफ़ी क्षारीय होता है, तो सेवन पॉइंट टू भी तो नहीं होगा, जो इस लास्ट में बचा फ्रेंड्स एट पॉइंट फोर होगा, ठीक है। तो इस तरह आप आसानी से याद रख सकते हो एट पॉइंट फोर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला है मानव मूत्र का पीएच मान कितना होता है? मानव मूत्र का पीएच मान कितना होता है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए सिक्स, मानव मूत्र का सीधा जो है सिक्स होता है, ठीक है, पीएच मान। ये आसान है तो इसे याद रख सकते हैं आप। अगला फ्रेंड्स, पीएच पैमाने का पता किसने लगाया था? ठीक है, पीएच पैमाने का पता किसने लगाया था? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है फ्रेंड्स, किसी भी व्यक्ति के रक्त के पीएच मान में कितना परिवर्तन होने पर उसकी मृत्यु हो जाती है? आपको ऑप्शन इस तरह दिया गया है zero point two, zero point three और इधर है जीरो पॉइंट फोर और जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। तो आपको कमेंट करके बताना है कि कितना कमी होने पर जब अब मृत्यु हो जाती है मनुष्य का, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस तरह से मैंने आपको ट्रिक के जरिए पीएच मान जो पीएच वैल्यू था मैं उसको करा दिया। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। फ्रेंड्स वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताएं, साथ ही इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर भी बताने का कोशिश करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, गुड बाय।